गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारा हीरो Zheng इस ट्रायल को पास करके सबसे पहले बाहर आ गया था, जिस वजह से वो अब क्लाउड हॉल के यूनडियान पैलेस का एक डिसाइपल बन गया था। तभी वहाँ एल्डर हान पूरी कॉन्टिनेंट का एक होलोग्राम बाहर निकाल सभी को दिखा रहे थे। अब आगे जहाँ वो इस होलोग्राम को वहाँ उन सभी को दिखाते हुए उनसे वहाँ कह रहे होते हैं कि ये हमारे कॉन्टिनेंट के पांच लीडर्स हैं, पर फिर भी ये लोग यहाँ हमारे साथ उन डीमंस के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं, जिस वजह से सेंट्रल में डीमन लॉर्ड क्यूसी का डीमन लैंड हमेशा ईस्टर्न रीजन पर अटैक करते रहा है। इसलिए तुम सभी यूनडियान पैलेस के डिसाइपल होने के नाते तुम लोगों की यह जिम्मेदारी है कि तुम सभी मिलकर ईस्टर्न रीजन को उन डीमन से प्रोटेक्ट करो। अब यह सुन वो डिसाइपल वहाँ कहते हैं कि हम लोग बिल्कुल ऐसा ही करेंगे, जिस पर एल्डर हान वहाँ कहते हैं कि मुझे उम्मीद है तुम सभी अपनी अपनी कल्टीवेशन करने का टाइम यहाँ यूं ही बर्बाद नहीं करोगे। पर तभी Zheng वहाँ डीमन लॉर्ड क्यूसी का होलोग्राम देखकर अपनी किलिंग इंटेंट को वहाँ रिलीज करते हुए कहता है, बस इसी की वजह से मेरी बहन कभी भी आजाद होकर नहीं रह सकती है, इसे तो मैं अपने हाथों से जान से मार डालूंगा। पर तभी अब हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है, जहाँ हम डीमन लॉर्ड क्यूसी को एक गर्ल के साथ ब्लड पूल में देखते हैं। तभी वो वहाँ किसी तरह से Zheng की किलिंग इंटेंट को सेंस कर काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है, जिस वजह से वो अपने पास वाली गर्ल को सीधा हवा में उछाल देता है। अब यह देखकर वो गर्ल वहाँ एकदम से डर जाती है, पर तभी दूसरे ही पल वहाँ डीमन लॉर्ड क्यूसी आकर उसे पकड़ भी लेता है और कहता है, क्या ये किलिंग इंटेंट उसी पर्सन का है जिसका मुझे फ्यूचर में सामना करना है? पर तभी इतने में ही वहाँ डीमन लॉर्ड क्यूसी का बेटा आ जाता है, जिस पर वो गर्ल वहाँ डीमन लॉर्ड क्यूसी से कहती है, क्या वो किलिंग इंटेंट क्लियर इसका सेक्ट के Luo Zheng का था? क्योंकि उसने तो पहले भी आपके एक क्लोन को काफी बुरी तरह से डैमेज किया था। पर कोई बात नहीं, अगर आप चाहो तो मैं उस Luo Zheng के बच्चे को अपनी फैमिली से कहकर मरवा सकती हूँ। अब यह सुनकर डीमन लॉर्ड क्यूसी कहता है कि नहीं, तुम्हें ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, बस तुम कुछ टाइम का वेट करो, फिर मैं खुद उस Luo Zheng के बच्चे को काफी अच्छे से सबक सिखाऊंगा। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपने बेटे से कहते हैं कि क्या हुआ, तुम यहाँ पर क्यों आए हो? अब इस पर उसका बेटा वहाँ कहता है कि फादर, आपके लिए काम करने वाले लोगों ने यहाँ एक रिपोर्ट भेजा है कि प्रेसिडेंट कॉन्टिनेंट यहाँ फिर से सामने आने वाला है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आपके अभी घायल होने की वजह से मैं वहाँ पर जाऊँ। अब ये सुनकर डीमन लॉर्ड क्यूसी वहाँ गुस्से में अपनी मर्डरस ऑरा को रिलीज कर उससे वहाँ कहता है कि तुम अपनी इस कल्टीवेशन को लेकर वहाँ पर जाने की सोच रहे हो, तुम तो बस चुपचाप से यहाँ पर रहकर अपनी कल्टीवेशन पर ध्यान दो, वहाँ पर मैं जाऊँगा। अब इस पर उसका बेटा वहाँ मान जाता है। तभी इधर वो गर्ल वहाँ डीमन लॉर्ड क्यूसी से कहती है कि मैं भी आपके साथ वहाँ पर जाना चाहती हूँ, क्योंकि हो सकता है वहाँ की लड़की आपको अपने चक्कर में डाल दे, जिस वजह से मुझे यह जानकर काफी ज्यादा बुरा लगेगा।
अब यह सुन डीमन लॉर्ड क्यूसी वहाँ मान जाता है और उस गर्ल से कहता है, ठीक है, फिर तुम मेरे साथ वहाँ चल सकती हो। पर यह सुन डीमन लॉर्ड क्यूसी के बेटे को यह बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। पर तभी अब यहाँ हमारा सीन चेंज हो जाता है, जहाँ हम क्लाउड हॉल की मास्टर निंग यूडी को देखते हैं, जो अपने रूम में अकेली होती है। पर तभी उसके पास एक फॉर्मेशन मास्टर आ जाता है और उन्हें वहाँ ग्रीट करता है। तभी यह जानकर मिस निंग वहाँ कहती है, पर उससे पहले मैं आप सभी को यह बात बता दूं कि मिस डई और मिस निंग यूडी दोनों ही एक ही पर्सन है, इसलिए वो वहाँ कहती है, अच्छा हुआ जो तुम यहाँ आ गए। अब यह सुन वो फॉर्मेशन मास्टर वहाँ थोड़ा सा डर जाता है और कहता है, कहीं ऐसा तो नहीं आप यहाँ फिर से मेरी किसी फॉर्मेशन को लेना चाहती हैं। अब यह सुनकर मिस निंग वहाँ कहती है कि मैं तो यहाँ पर एक हॉल मास्टर हूँ, तो फिर मैं तुम्हारी फॉर्मेशन को भला कैसे नहीं ले सकती हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपने पास से एक six level protecting formation scroll को बाहर निकाल उसे वहाँ दिखाते हुए उससे कहती है कि ये ब्लड डीमन पैलेस से मिला हुआ सेक्ट प्रोटेक्टिंग फॉर्मेशन है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम इस स्क्रोल को जल्दी से समझ इस फॉर्मेशन को हमारे क्लाउड हॉल पैलेस के ऊपर लगा दो। जिस पर वो फॉर्मेशन मास्टर वहाँ उस स्क्रोल को देख काफी ज्यादा खुश हो कहता है, ये तो एक सच में सिक्स लेवल का फॉर्मेशन है, जिसका नाम डिवाइन ड्रैगन फॉर्मेशन है, जो किसी की भी डिवाइन सी को ब्लॉक कर सकता है। और तो और मैंने आज तक कभी भी ऐसी कोई फॉर्मेशन नहीं देखी। तभी इधर मिस निंग वहाँ फॉर्मेशन मास्टर को थोड़ा बिजी देख उसके फॉर्मेशन बुक को अपने पास ले उसमें से एक पपेट फॉर्मेशन को अपने पास ले कहती है कि मुझे यही चाहिए था। अब यह देख कर फॉर्मेशन मास्टर वहाँ मिस निंग से कहता है कि मिस निंग, आप यहाँ मुझसे और कितनी फॉर्मेशन लोगी? जिस पर मिस निंग वहाँ कहती है कि अभी हाल ही में एक काफी टैलेंटेड डिसाइपल यहाँ आया है, जिसे मुझे काफी अच्छे से ट्रेन करना है, पर वैसे क्या मैं यहाँ तुमसे इन फॉर्मेशन को नहीं ले सकती हूँ? अब इस पर वो फॉर्मेशन मास्टर वहाँ कहते हैं कि आप इसे मुझसे उधार तो ले रही हैं, पर मुझे नहीं लगता कि आप इसे मुझे कभी वापस भी करेंगी। जिस पर मिस निंग वहाँ कहती है, तुम अभी जल्दी से जाकर इस प्रोटेक्टिंग फॉर्मेशन की अच्छे से स्टडी करो। जिस पर फॉर्मेशन मास्टर मिस निंग को वहाँ रिस्पेक्ट देते हुए यहाँ से चला जाता है, जहाँ अब उसके जाते ही मिस निंग उस पपेट फॉर्मेशन को यूज करने के लिए रेडी होते हुए कहती है कि Luo Zheng, अब मैं तुम्हें थोड़ा बहुत फाइटिंग स्किल सिखाऊंगी। अब इस पर वो वहाँ अपनी आइस बटरफ्लाई को बाहर निकाल उसे अपने पपेट फॉर्मेशन को देकर यहाँ से सीधा जैंग के पास भेज देती है। तभी अब इधर जैंग वहाँ से जाते जाते अपने मन में सोच रहा होता है कि मुझे तो यहाँ किसी तरह से फॉर्मेशन मास्टर को ढूंढना है ताकि मैं अपनी बहन की यहाँ मदद कर सकूं। पर तभी जैंग वहाँ के कुछ डिसाइपल को ग्रीट करते हुए उनसे कहता है कि क्या तुम लोग मुझे बता सकते हो कि युनडियान पैलेस में फॉर्मेशन मास्टर मुझे अभी कहाँ मिलेंगे? जिस पर वो डिसाइपल वहाँ जैंग को बताते हुए उससे कहते हैं कि युनडियान पैलेस के फॉर्मेशन मास्टर जोगरुई हैं और वो ज्यादातर फू पवेलियन की फॉर्मेशन को स्टडी किया करते हैं, पर उन्हें कोई डिस्टर्ब करे तो उन्हें ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पर तभी इतने में ही मिस निंग की आइस बटरफ्लाई वहाँ जैंग को बिना पता चले ही उसके ऊपर उस फॉर्मेशन को लगा देती है, जिसके लगाते ही जैंग को वहाँ थोड़ा अजीब सा महसूस होता है और वो यहाँ से किसी और ही दिशा में जाने लगता है और पूरे कॉन्फिडेंट के साथ वहाँ कहता है कि मैं Luo Zheng martial art hall में जाकर सभी से फाइट करना चाहता हूँ। तभी अब हमें मार्शल आर्ट हॉल को दिखाया जाता है, जहाँ पहले से ही कुछ फाइट चल रही होती है और ये और कोई नहीं बल्कि जू वुफान ही होता है, जो वहाँ किसी से फाइट कर उसे वहाँ हरा चुका होता है। जिसके बाद वो वहाँ कहता है कि और किसी में दम है जो यहाँ मुझसे फाइट कर सकता हो। और तभी इतने में ही अचानक से जैंग वहाँ काफी तेजी से आ सीधा जू वुफान पर अटैक कर देता है, पर वो वहाँ किसी तरह से खुद को संभाल लेता है, जिस पर यहाँ के दो सीनियर डिसाइपल जैंग की ऐसी अटैक को देख हैरान हो चुके होते हैं। पर तभी वहाँ जैंग कहता है कि मुझे माफ कर दो, इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं है। पर उसके बात खत्म होने से पहले ही मिस निंग उस पपेट फॉर्मेशन की मदद से जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए उससे वहाँ कहवाती है कि मेरा नाम Luo Zheng है और मैं यहाँ जू वुफान के चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूँ, पर इसके अलावा और कोई है जो यहाँ मुझसे फाइट करना चाहता है। अब इतना कहते ही मिस निंग वहाँ जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए उसकी बॉडी से वहाँ काफी तेज स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज कर देती है। अब यह देखकर वहाँ के कुछ लोग आपस में बात करने लगते हैं कि मुझे तो लगता है Luo Zheng यहाँ पागल हो गया है, क्योंकि ये तो यहाँ बिना कुछ सोचे समझे ही सीधा एक जियान टियान रियलम के पर्सन को यहाँ फाइट के लिए चैलेंज कर रहा है, जबकि उसकी खुद की कल्टीवेशन लेवल सिर्फ इनर्ट स्टेज पर है। ऊपर से यहाँ तो ऐसा पहली बार हो रहा है जिसने यहाँ कुछ ऐसा किया हो। तभी इधर जू वुफान वहाँ अपने एक सीनियर के पास आ उनसे कहता है कि सीनियर यही वो पर्सन है जिसने यहाँ चीटिंग कर इस ट्रायल में नंबर वन पोजीशन को हासिल किया है और इसी की वजह से मेरे फादर ने मुझे यहाँ सजा दी है। अब यह सुनकर वो सीनियर वहाँ कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम बस आज उसे यहाँ हरा दो और तुमने आज उसे यहाँ हरा दिया तो उसके बाद मैं तुम्हारे फादर से तुम्हारे बारे में बात करूंगा। अब इतना कहते ही वो यहाँ से बाहर चले जाते हैं, जिसके बाहर जाते ही जू वुफान वहाँ गुस्से में जैंग से कहता है कि मैं आज तुम्हें यहाँ सिर्फ हराऊंगा ही नहीं बल्कि उस दिन के लिए भी मैं तुमसे आज यहाँ बदला लूंगा, क्योंकि हमारी जू फैमिली यूंडियान पैलेस की नंबर वन फैमिली है। अब इतना कहते ही वो वहाँ जैसे ही जैंग पर अटैक पर अटैक करना शुरू करता है, वैसे ही जैंग स्टार्टिंग में उसके सभी अटैक को वहाँ डॉज कर लेता है, जिस पर जू वुफान वहाँ कहने लगता है कि मैं तुमसे यहाँ अपनी बेइज्जती का बदला लेकर ही रहूंगा। अब इस पर मिस निंग वहाँ जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए उससे वहाँ कहती है कि जुफान तुम जैसा बेशरम पर्सन यहाँ बस पीछे से ही अटैक करने की कोशिश कर सकता है, ऊपर से कहीं ऐसा तो नहीं तुम बस यहाँ अपने फादर की पावर का यूज करके लोगों को डराने का काम किया करते हो। पर तभी जैंग को वहाँ अचानक से यह एहसास होता है कि जैसे कोई है जो यहाँ मेरी बॉडी को कंट्रोल कर रहा है। ऊपर से जहाँ तक मुझे पता है कि जुफान ने मेरी बॉडी पर पीछे से अटैक तब किया था जब मेरा वहाँ पर मिस डई की वजह से थोड़ा ध्यान भटक गया था, और इस बात को तो मिस डई ने ही वहाँ नोटिस किया था, इसलिए कहीं ऐसा तो नहीं मिस डई ही यहाँ मेरी बॉडी को कंट्रोल कर रही हो। पर तभी इधर जू वुफान को वहाँ और भी ज्यादा गुस्सा आ गया होता है, इसलिए वो वहाँ एक पावरफुल सा स्पिरिचुअल अटैक सीधा Luo Zheng के ऊपर ही लॉन्च कर देता है। और ये अटैक जैसे ही वहाँ जैंग को लगता है तो वहाँ एक काफी बड़ा सा स्पिरिचुअल ब्लास्ट हो जाता है। अब यह देखकर जू वुफान वहाँ हंसते हुए कहता है कि जैंग तुम जैसा कमजोर पर्सन मेरे यहाँ एक भी अटैक को नहीं झेल सकता है। पर तभी इतने में ही जैंग का एक काफी बड़ा सा स्पिरिचुअल पंच वहाँ सीधा जू वुफान के ऊपर एक अटैक कर देता है, जहाँ उसके इस अटैक को संभालने से पहले ही मिस निंग वहाँ जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए जू वुफान को वहाँ काफी ज्यादा पीटने लग जाती है और उससे वहाँ कहती है कि तुम्हें तो बस यहाँ बड़ी बड़ी बातें करना आता है और कुछ भी नहीं। पर तभी अचानक से ही जू वुफान वहाँ खुद को संभालते हुए अपनी वेपन से सीधा जैंग के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ जाता है और कहता है कि जैंग मुझे नहीं लगता तुम यहाँ इतने काबिल हो कि तुम यहाँ मुझे सबक सिखा सको। अब इतना कहते ही वो वहाँ सीधा जैंग के ऊपर अटैक कर देता है, पर मिस निंग वहाँ जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए उसके अटैक को वहाँ काफी आसानी से रोक देती है, जिसके बाद वो वहाँ उसकी वेपन को ही पकड़ उसे यहाँ इधर उधर जमीन पर पटक उसे वहाँ काफी अच्छे से सबक सिखा रही होती है। अब यह देख कर वहाँ बाकी सभी लोग आपस में बात करने लगते हैं कि जैंग तो बस इनट स्टेज के पीक पर है, फिर भी उसने यहाँ अकेले ही जू वुफान को पीट उसकी हालत काफी ज्यादा खराब कर दी है। जिसके बाद वहाँ वही सीनियर यह सब देख कर काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा होता है और अपने मन में कहता है कि इसकी स्किल को देख ऐसा लग रहा है कि जैसे ये स्किल तो हॉल मास्टर निंग यूडी की है, इसलिए कहीं ऐसा तो नहीं Luo Zheng Luo Zheng master Ning Yudi का ही डिसाइपल हो। तभी इधर मिस निंग जैंग की बॉडी को कंट्रोल करते हुए जू वुफान को वहाँ हील करते हुए उससे वहाँ कहती है कि मैं तुम्हें यहाँ हील कर रही हूँ ताकि तुम मुझसे थोड़ा और लड़ सको। अब इस पर जू वुफान वहाँ कहता है आखिर तुम यहाँ ऐसा करके क्या दिखाना चाहते हो। अब इतना कहते ही जैंग उसे वहाँ एक पंच मार यहाँ से दूर फेंक देता है, जिस पर जैंग अब वहाँ कहता है कि ऐसा लगता है जैसे अब मेरी पावर्स पहले से काफी ज्यादा बढ़ चुकी हैं। पर तभी इधर जू वुफान वहाँ खुद को संभालते हुए गुस्से से कहता है कि जैंग आज तो मैं तुम्हें यहाँ जान से मार करके ही रहूंगा। पर तभी हम वहाँ देखते हैं कि मिस निंग को कुछ होने लग जाता है, जिस पर वो वहाँ कहती है अरे मैं तो भूल ही गई थी कि मुझे यहाँ जैंग को भी अपनी स्किल को दिखाने का मौका देना चाहिए। तभी वो उसे वहाँ कंट्रोल करते हुए जू वुफान से कहती है अब मैं तुमसे ईमानदारी से फाइट करूंगा। अब इतना कहते ही वो वहाँ जैंग की बॉडी को कंट्रोल करना छोड़ देती है, जहाँ यह बात जैंग को भी पता चल जाती है कि उसने अब मेरी बॉडी को कंट्रोल करना बंद कर दिया है, इसलिए अब आगे मुझे खुद ही इससे फाइट करना होगा। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.